दुरुवराथी, गौरफ ठाकुर, नितीश राजपूत, सोच पाइमोहकमंगल, उपन लेटर, और भी बहुत सारे क्रिएटर्स ये वाला हाइलाइट एफेक्ट अपने वीडियो में यूज करते हैं, इस वाले आर्टिकल में ये वाला पार्ट हाइलाइट करना है, तो इसके लिए हम जाएंगे पिक्सल लैब अप्लिकेशन में ताकि हम ये रेक्टैंगूलर शेप्स क्रिएट कर सकें, पिक्सल लैब में आके सबसे पहले यहां से इमेज साइज 19,20 इन्टू 10,80 सेलेक्ट कर और ये टेक्स बॉक्स को डिलीट कर देंगे, अब शेप्स की ऑप्शन में जाके एक रेक्टैंगूलर शेप्स सेलेक्ट करेंगे, और इसका लेंथ और इस तरीके से एज़स कर लेंगे, अब यहां से इसका रेडियस 3% इंक्रीज करेंगे, और अगर कलर की बात करें तो क कोई भी light color आप इसमें select कर सकते हैं जैसे yellow, green, sky blue, pink, purple बट मैं अभी yellowish color ही select कर लेता हूं और ओगे पर click कर देता हूं ये करने के बाद टिक कर देंगे और यहाँ shadow के option में जाके इसमें shadow भी add करेंगे इसका blur radius 5 कर देंगे और x and y को भी थोड़ा सा करेंगे as simple as that हमको यहाँ पर दो lines highlight करने हैं और दोनों का size अलग-अलग है तो rectangular shape का size भी अलग होना चाहिए इसलिए एक और shape हमें यहाँ पर create करना पड़ेगा तो हम इसी को select करते हैं और यहाँ relative size में जाके इसका width सिर्फ कम कर देते हैं इस तरीके से इसको middle में लेके आ highlight effect और मैं आपको दो highlight effects create करके दिखाने वाला हूँ जो second वाला है वो इससे भी ज़्यादा better है और इससे simpler है तो सबसे पहले अपना article यहाँ से import कर लेते हैं यह import होगे article और यहाँ एक key frame add करके यहाँ पर भी एक key frame add करेंगे और इसका size थोड़ा सा इस तरीके से increase कर देंगे ताकि यह और भी ज्यादा professional लगे अब overlay की option में जाके हमने जो shape create किया था उसको import कर लेंगे और इसको यहाँ पर जहाँ पर भी हमको highlight करना है वहाँ पर position कर देंगे इसका size भी यहाँ तक increase कर देते हैं और अब चलते हैं masking के option में select करते हैं horizontal masking और rotate कर लेते हैं इसको minus 90 degrees अब यहाँ पर add करेंगे हम एक keyframe याद रखिए यह masking वाला keyframe है यह normal जो position change करने वाला keyframe होता है that is not this one तो इसका हम position कर लेंगे यहाँ पर starting में feature कर देंगे 15 अब यहाँ पर आके एक और keyframe हम add करते हैं और इसका position पिलकुल end तक लेके चले जाते हैं feature को zero कर देंगे और finally blend के option में जाके burn का effect select करेंगे अगर आप color burn का effect select करोगे तो भी काफी अच्छा रहता है यह देखे लेकिन फिलाल मैं color burn effect select कर रहा हूं मतलब blending effect तो अब देखिए हमारा final result कैसा आने वाला है यही same चीज़ आप ही पुद के लिए create कर सकते ह और नीचे वाला भी line highlight करना है तो उसके लिए वापस से overlays में जाके हम दूसरा rectangular shape select करेंगे and same process repeat करेंगे तो इसमें भी यहाँ पे सबसे पहले इसको position कर लेते हैं चलते हैं mask की option में और regional mask select करेंगे rotation minus 90 position यहाँ पे कर देते हैं feature कर देते हैं 15 एक और keyframe हम यहाँ पे add करते ह पीचर 0 position last इसका हो गया काम अब हम चलते हैं blending की option में इसको कर लेते हैं burn और अब देखें तो इस तरीके से आप पहला highlight effect cap cut में create कर सकते हैं लेकिन अभी मैं जो second वाला highlight effect आपको बताने वाला हूं वो इससे काफी easy है create करना और वो भी काफी professional लगता है तो मैंने किसी और की वीडियो में देखा था and it looked cool तो सोचा कि आपको बता देता हूं फिलाल मैं इनको कर लेता हूं delete तो इसके लिए आपको कुछ extra नहीं करना बस एक यहाँ पे line import करनी है इसका link download link मैंने description में दे रखा है तो इसको जाके download कर लो और वही सारे steps जो मैंने अभी आपको बता है थ करो feature में जाके थोड़ा सा feature increase कर दो keyframe add करो इसका starting point में लेके चले जाओ और यहाँ पे आके एक और keyframe add करो फीचर इसका zero कर दो position इसका end कर दो और इसमें आपको blend करने की कोई जरूवत नहीं है यह देखो नीचे आपको जितने भी lines highlight करने है बस simply इसको यहाँ से copy करो और इस तरीके से position कर दो इसको अगर और professional बनाना चाहते हैं तो इस second वाले layer को इस तरीके से आपको थोड़ा सा displace कर देना है यह देखे इसमें आपको हर line highlight करने के लिए different shapes create नहीं करने पड़ेंगे एक simple से line है उसमें ही आप masking tool use करके जितना part आप highlight कर सकते हैं तो आप भी अगर अपने वीडियो में चाहो तो cap cut से ही highlight effects create कर सकते हो और अपने वीडियो को थोड़ी और जादा professional बना सकते हो बट creators में एक बहुत बड़ा misconception है कि अगर वो सिर्फ अच्छी videos create करते हैं तो उनकी videos viral हो जाएंगी जबकि ऐसा नहीं होता और ऐसे ही misconceptions की वजए से a lot of creators never ever grow on YouTube और YouTube पे लोग fail क्यों होते हैं वो मैंने इस वीडियो में बहुत अच्छे से discuss किया हुआ है तो आप वो video भी check out कर सकते हैं thank you